नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study IQ Academy में स्वागत है। आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण बड़ी अपडेट है। यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थियों ने मेरे पास लगातार तीन चार दिन से कॉल कर रहे हैं कि सर आप हमारी हेल्प कीजिए, तो मैं ज़रूर सभी की हेल्प करता हूँ। आप सभी लोग जानते होंगे इस बात को कि हाई कोर्ट भर्ती परीक्षा में जो ड्राइवर की परीक्षा हुई थी, आप सभी लोगों को पता होगा अच्छी भली बात ही कि E W S, O B C, S C, S T के साथ धोखा किया गया है। यहाँ पर आप लोगों को बताऊंगा, यानी कि जनरल से ही जो EWS निकाला है, इनके साथ भी बड़ा धोखा हाई कोर्ट ने किया है। आखिरकार ये धोखा क्यों कर रहा है हाई कोर्ट? आप सभी लोगों को पता है इनकी कट ऑफ ज़्यादा नहीं जा सकती जनरल से, यानी कि you are से ज़्यादा नहीं जा सकती। फिर हाई कोर्ट ऐसा गलती क्यों कर रहा है और सरकार इसकी जो है पैरवी आखिरकार क्यों नहीं कर रही है? आपको कट ऑफ भी बताऊंगा और साथ में आपको प्रूफ भी बताऊंगा कि राजस्थान में यदि पहले कट ऑफ ज़्यादा चली जाए तो उस कट ऑफ को कम किया जाता है। ठीक है, ये बात तो आप सभी लोगों को भली भांति पता होगा। इसका उदाहरण आप आर एस परीक्षा ले सकते हैं, ए एन परीक्षा ले सकते हैं, उसके अलावा आप पटवारी की जो प्री मेंस पहले परीक्षा हुई थी उसको ले सकते हैं। तो आपको पहले मैं प्रूफ बताने से पहले आपको हमारी पूरी जानकारी बताता हूँ। देखो, जनरल की कट ऑफ यहाँ पर 68, ठीक है, जनरल वुमेन की 46, ये रूल के अकॉर्डिंग है। उसके अलावा SC की कट ऑफ ये रूल के अकॉर्डिंग नहीं है, 70 कट ऑफ है, यानी कि अड़सठ से ज़्यादा है। इसके अलावा देख सकते हैं SC वुमेन की कट ऑफ ये रूल के अकॉर्डिंग है, और इसके अलावा ST की कट ऑफ भी उनहत्तर है जो कि रूल के बाहर है। उसके अलावा यहाँ पर OBC की कट ऑफ छिहत्तर, जो कि बहुत ज़्यादा कट ऑफ है, यानी कि आठ नंबर जनरल से कट ऑफ ज़्यादा है, ये सरासर गलत है। इसके अलावा यहाँ पर मोर बैकवर्ड क्लास एनसीएल, ये देखेंगे बहत्तर नंबर, ये भी ज़्यादा है। इसके अलावा EWS छिहत्तर कट ऑफ है, ये भी आप देख सकते हैं आठ नंबर ज़्यादा है जनरल से। फिर EWS में जाने का क्या मतलब है, OBC में जाने का क्या मतलब है, SC में रहने का क्या मतलब है, ST में रहने का क्या मतलब है, OBC में रहने का क्या मतलब है, आखिरकार आप ही बताइए। और कोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि ये कुछ भी नहीं है, ये बिना काम की जो है रीट लगाई है, ऐसा कोर्ट के जस्टिस जो अभी नए आए हैं उन्होंने खारिज करते हुए कहा है। यानी कि आप देख सकते हैं इनके साथ अन्याय हो रहा है। आप देखिएगा हाई कोर्ट में देख सकते हैं, हाई कोर्ट का सवाल, जनरल से ज़्यादा अंक है फिर भी चयन क्यों नहीं? हाई कोर्ट से सवाल किया है। हाई कोर्ट ने निचली कोर्ट की चालक भर्ती 2020 में आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के सामान्य से ज़्यादा अंक होने पर भी भर्ती प्रक्रिया से बाहर रहने पर सरकार व हाई कोर्ट प्रशासन ने से जवाब मांगा है। जस्टिस संगीत राज लोढ़ा व एम के व्यास ने यह ये निर्देश दीपक शर्मा की याचिका पर दिया। EWS से आवेदन किया था, उसके पिचहत्तर अंक आए, जबकि सामान्य का कट ऑफ अड़सठ है अंक है और इसके देख सकते हैं छिहत्तर कट ऑफ गई है तो पिचहत्तर नंबर है और जनरल की कट ऑफ अड़सठ है, तो इसको जनरल से लेना चाहिए ना कि EWS से। परंतु इस विद्यार्थी के साथ यहाँ पर भी धोखा किया गया है। आप देख सकते हैं कितनी बड़ी नाइंसाफी इन बेरोजगारों के साथ की जा रही है हाई कोर्ट की तरफ से। और यही नाइंसाफी और पेपर बिकने की घटनाएं आपको LDC और आपके आने वाली Group D की भर्ती है, इसमें दोस्तों लगातार पेपर बिकेंगे या हाई कोर्ट के ऊपर सवाल खड़ा करते हैं। आखिरकार सवाल जो है क्यों नहीं खड़ा करेंगे? क्या यहाँ पर जनरल वालों ने इनके लिए पैसे दिए हैं? मैं जनरल वालों के लिए बुरी नहीं कह रहा हूँ, जनरल वाले EWS वाले भी है, सभी है। मैं केवल बात बता रहा हूँ, मुद्दे की जो बात है उस बात पे आप भी गौर कर सकते हैं, सोच सकते हैं एक बार, ठीक है, आप भी सोचिए इस बात को। और आपने देखा था अभी स्टेनोग्राफर का पेपर हुआ ही है, उसमें एक बच्चे ने सुसाइड कर लिया, उसका जिम्मेदार भी हाई कोर्ट है, यानी कि हाई कोर्ट ने उस बच्चे को मारा है, मरा नहीं है वो मारा गया है हाई कोर्ट के द्वारा। ये भी आप देख सकते हैं, क्योंकि उस बच्चे ने सुसाइड इसलिए किया है क्योंकि वो पहले पास कर दिया, फिर उसको दोबारा रिजल्ट फिर निकाला रीट लगाने के बाद, फिर उसको फेल कर दिया। उसी प्रकार फिर R S M S S B की पेपर में सेकंड पारी में देने गया, वहाँ हार्ड पेपर देख करके उस बच्चे ने वो निराशा आई और उसने सुसाइड कर लिया। ये लोग तो आप देख ही पा रहे होंगे, ऐसी घटनाएं छुटमुट आपको देखने को मिल रही है सरकार की नाकामियों के चक्कर में। और ये देखो अब इसे जो है खारिज कर दिया गया, देख सकते हैं। चालक भर्ती को लेकर दायर याचिका खारिज। तो देख सकते हैं ये अभी की खबर है जोधपुर से। राजस्थान हाईकोर्ट ने राज्य न्यायिक अकादमी, राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण और जिला न्यायालयों में चालक के पदों पर सीधी भर्ती को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी है। मुख्य न्यायाधीश अकील कुरैशी तथा न्यायाधीश संदीप मेहता की खंडपीठ में कई याचिकाओं ने भर्तियों को चुनौती देते हुए कहा है कि OBC, NCL, non creamy layer और EWS के लिए कट ऑफ अंक सामान्य अंक के लिए घोषित कट ऑफ से बहुत अधिक है, जिससे वे आरक्षण के लाभ से वंचित रह गए हैं। भर्ती नियमों, विज्ञापन के नियमों और शर्तों और सुप्रीम कोर्ट के विभिन्न निर्णयों के अनुसार वे इसके हकदार है। हाई कोर्ट प्रशासन ने राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी, राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण और जिला न्यायालयों में चालक के पदों पर सीधी भर्ती के लिए 22 जुलाई 2020 को एक विज्ञापन जारी किया था। खंडपीठ ने पाया कि सामान्य श्रेणी के चार सौ तिरपन उम्मीदवारों को चवालीस उपलब्ध सीटों के खिलाफ परीक्षा और व्यक्तिगत साक्षात्कार के लिए बुलाया गया है। याचिकाकर्ताओं ने इन उम्मीदवारों में से किसी को भी प्रतिवादी के रूप में शामिल नहीं किया। यदि मांगी गई राहत याचिकाकर्ताओं को दी जाती है तो उसके परिणाम स्वरूप इसमें से कई उम्मीदवारों को बाहर किया जा सकता है जो आवश्यक पक्षकार थे, लेकिन उन्हें याचिका में शामिल नहीं किया गया। कोर्ट ने विस्तृत विवेच-, विवेचन करते हुए कहा कि योग्यता रहित होने के कारण याचिका खारिज कर दी गई है।
उन बच्चों के पास योग्यता भी है, एच एम वी यानी कि हाई व्हीकल जो है ड्राइविंग लाइसेंस भी है, फिर और पाँच साल का एक्सपीरियंस भी है। ऐसे मेरे पास बहुत सारे बच्चे हैं, जैसे कि एक पृथ्वीराज है, उनके साथ भी धोखा किया गया है, और भी ऐसे कई बच्चे हैं। तो आपके लिए मैं दोस्तों एक हेल्प करना चाहता हूं, आप सभी लोग जुड़िए और जो है इसे याचिका को अब सुप्रीम कोर्ट में दायर कीजिए, हाई कोर्ट के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाइए कि हमारे यहाँ पर यह नहीं सुनी जा रही है, जबकि राजस्थान में ऐसी भर्तियाँ कोई सी नहीं है जिनमें जनरल की जो है कट ऑफ OBC से ज़्यादा नहीं गई हो और OBC से कम चली गई हो। अभी आपने कुछ दिन पहले का ही जो एन 2018 का रिजल्ट आया था प्री एग्जाम, उसमें ST की कट ऑफ एक सौ उनतीस चली गई थी और मेरे हिसाब से OBC की कट ऑफ भी 120 के लगभग थी और जनरल की कट ऑफ 112 थी। तो उस कट ऑफ को संशोधित करते हुए दोबारा से परिणाम जारी करना पड़ा था और उस कट ऑफ को जनरल से कम या जनरल के बराबर रखा जा सकता है, ऐसा रूल हमारे राजस्थान में बना हुआ है। परंतु यह हाई कोर्ट जो सबकी ऊपर निगरानी रखता है, यह खुद ही इतनी बड़ी गलतियां कर रहा है, तो आप सोच सकते हैं कि न्याय न्यायपालिका किस प्रकार न्याय कर रही है इन बेरोजगारों के साथ। क्योंकि अभी लगातार जो है हाई कोर्ट में भर्तियां आप देख रहे होंगे, कुछ ना कुछ धोखा होता ही जा रहा है, हर भर्ती में किसी न किसी प्रकार की कोई ना कोई गड़बड़ मिल रही है। पहले आपने देखा था आरएस भर्ती में जो प्री एग्जाम था उसकी कट ऑफ हाई चली गई थी जनरल से OBC की, तो उसको भी दोस्तों दोबारा से जो है कट ऑफ निकाली गई, दोबारा से रिजल्ट आया और फिर जाके सब कुछ हुआ। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये राजस्थान में रूल है, परंतु ये रूल के खिलाफ यहाँ पर यह मामला चल रहा है हाई कोर्ट में और ये ऐसे करेगा और ये बेचने वाला है सभी भर्तियों को। आप सोच सकते हैं हाई कोर्ट के लिए मैं एक जो है ड्राइवर वालों के लिए एक ग्रुप बना रहा हूँ, व्हाट्सएप ग्रुप, उसमें सभी जुड़िए और आपकी जो भी शिकायत है, कोई परेशानी है, जो भी इस इस परेशानी से कोई दुखी है, कोई विद्यार्थी उस ग्रुप में जुड़े और आप अपनी चर्चा करें, ताकि मैं आपको एक साधन दे रहा हूं कि आप सभी लोग वहां पर जुड़ सकते हैं। तो आप सभी लोग वहां जुड़िए और आपका दोस्तों जितनी परेशानी वगैरह है, आप जैसे भी सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, कहीं भी जा सकते हो, तो जाइए और आप जयपुर में भी आवाज़ उठाइए ताकि आपकी सरकार भी अच्छे से पैरवी कर सके और आपके लिए सरकार भी लड़ सके। तो मिलते हैं दोस्तों कोई नई अपडेट के साथ। आगे इसमें क्या मोड़ आएगा इसकी भी सारी जानकारी आपको पल पल के साथ मिलेगी। आप लगातार दोस्तों इसके खिलाफ आवाज़ उठाइए और आपके साथ चाहिए तो मैं आपके साथ खड़ा हूं हमेशा। मिलते हैं कुछ नई अपडेट के साथ, तब तक बने रहिए मित्रों।